चात्रो, आज हम कार्बनिक रसायन के बारे में पढ़ेंगे. सर, कार्बनिक रसायन क्या है? कार्बनिक रसायन रसायन शास्त्र की एक शाखा है, जिसके अंतरगत कार्बन और हाइड्रोजन युक्त योगिकों का अध्यन किया जाता है. सर, कार्बन कार्बन परमानु कैसे जुड़े होते हैं? इस अध्याय में आप कार्बनिक रसायन और कुछ आधार भूत सिधान्तों के बारे में पढ़ेंगे। पूर्ण, संघनित और आबंध रेखा सनरचनात्मक सूत्रों के द्वारा निरूपित करना। 3D यानि 3V मी सूत्र में कार्बनिक योगिकों का निरूपण करना। कार्बनिक योगिकों को वर्गि कृत करना। पूर्बनिक योगिकों की नामकरन पद्यती का वड़न करना। कार्बन की चतुर संयोजक्ता, कार्बनिक योगिकों की आकृतिया कार्बनिक रासायन, हाइड्रो कार्बन और उसके व्युत्पन माने जाने वाले अन्योगिकों का अध्यन है कुछ कार्बनिक योगिकों में कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, पॉस्फोरस, हेलोजन आधी तत्व भी मौजूद हो सकते हैं कार्बन योगिकों की आकृतिया एक कार्बन पर्माणू के ब्रमात्म कोश में चार इलेक्ट्रोन होते हैं अतह अपने अश्टक को पूर्ण करने के लिए इसे चार और इलेक्ट्रोनों की आवशक्ता होती है कारबन परमाणू अपने अश्टक को पूर्ण करने के लिए केवल अपने संयोजी इलेक्ट्रोनों को अन्य परमाणूं के साथ सहभाजित कर सकता है जिसके परिणाम स्वरूप कार्बन पर्माणू अपने संयोजी इलेक्ट्रॉनों को अन पर्माणूं के साथ सहभाजित कर चार सह संयोजक बंधों का निर्माण करता है। इसे कार्बन की चतुर संयोजकता कहते हैं। उधारण, मिथेन, एथीन, एथाइन। कार्बन संकरण में सहभागी हो सकता है और SP, SP2, SP3 संकर कक्षकों का निर्माण कर सकता है। संकरण किसी कार्बनिक योगिक की आबंध लंबाई तथा आबंध एंथाल्पी को प्रभावित करता है। SP संकरित कक्षक में S गुण अधिक होने के कारण यह नाभिक के समीप होता है और SP3 कक्षक से अधिक सामर्थवान आबंध का निर्माण करता है। SP2 संकरित कक्षक, SP और SP3 संकरित कक्षक के मध्यवर्ती होता है। पायाबंधों के कुछ विशिष्ट अभिलक्षण पायाबंध दो निकटवर्ती परमाणूओं के पी कक्षकों के पार्श्व अतिव्यापन से निर्मित होता है। पी कक्षक एक दूसरे के समनांतर और अडू के तल के लंबवत होने चाहिए। पायाबंध कार्बन कार्बन द्वी आबंध के चारो और घूर्णन प्रतिबंधित कर देता है। पायाबंध बहु आबंध युक्त योग्यकों में इलेक्ट्रॉन आवेश अभर उपलब्ध कराता है। कार्बनिक योग्यकों का संरचनात्मक निरूपण पूर्ण संघनित तथा आबंध रेखा संरचनात्मक सूत्रॉन आबंध योग्यकों के संरचना को लुईस या बिंदु संरचना, लगु संरचना तथा आबंध रेखा संरचना के द्वारा निरूपित किया जा सकता ल्यूइस या बिंदू सनरचना को रिण में प्रदर्शित कर संशिप्त किया जा सकता है एक लगूरेखा एकल आबंध को निरूपित करती है उधारण प्रोपेन द्वी लगूरेखा द्वी आबंध को निरूपित करती है उधारण प्रोपीन त्री लगू रेखा त्री आबंध को निरूपित करती है उधारण, प्रोपाइन ऐसे संरचनात्मक निरूपणों को पून संरचनात्मक सूत्र कहा जाता है अर्बनिक योगिकों का संरचनात्मक निरूपण संगनित संरचनात्मक सूत्र में प्रतेक कारबन परमाड़ू को प्रिथक प्रिथक एक के बाद लिखा जाता है उन कारबन परमाड़ूं से जुड़े समान समू को कोश्टक में लिखकर संख्या को पादांक में प्रदर्शित करते है उधारण पूर्ण सनरचनात मकसूत्र इसके संगनित सूत्र को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है आबंध रेखा सनरचना है इसमें कारबन और हाइड्रोजन परमाडू नहीं दरशाय जाते केवल कारबन कारबन परमाडू के बीच के आबंध को टेड़ी मेड़ी रेखाओं के द्वारा दरशाय जाता है कारबन और हाइड्रोजन के हतिरिक्त परमाडू को सनरचना में दरशाय जाता है और सिरे मिथेल सम्हू को इंगित करते है उधारण ब्यूटिल क्लोराइड, प्रोपीन, साइक्लोहेक्जीन, डायेथिल इथर, डायमेथिल अमीन कार्बनिक योगिकों का त्रीवीमी निरूपड कागज पर कार्बनिक योगिकों के त्रिवीमी संदचनाओं को ठोस और डैश वेज सूत्र के उपयोग के द्वारा मिरूपित किया जाता है ठोस वेज उस आबंध को दर्शाता है जो कागज के तल से दर्शक की और प्रक्षेपी है डैश वेज दर्शक से दूर जाने वाले आबंध को दर्शाता है कागज के तल में स्थित आबंध को साधारण रेखा के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है उधारण, मेथेन पुल्यांकन, आगे बढ़ने से पहले हम देखेंगे आपने क्या सीखा सही और गलत पर क्लिक करें कारबनिक योगिकों का वर्गी करण कारबनिक योगिकों को अचक्रिय, अत्वा, विवरित, शंखला योगिक और चक्रिय या बंदर शंखला या वल्य योगिक में वर्गेकरित किया जा सकता है चक्रिय योगिकों को आगे सम्चक्रिय या कार्बो साइकलिक योगिक और विशम्चक्रिय योगिक में विभाजित किया जा सकता है सम्चक्रिय को आगे एलिसाइकलिक और एरोमैटिक योगिकों में विभाजित किया जा सकता है यह aromatic योगिकों को आगे benzenide और e-benzenoid योगिकों में विभक्त किया जा सकता है अचक्रिय या विवरित श्रिंखला योगिक अचक्रिय योगिक विवरित श्रिंखला योगिक होते हैं और यह eliphatic योगिक भी कहलाते हैं एलिसाइकलिक या बंद श्रिंखला या वले योगिक एलिसाइकलिक वे कार्बनिक योगिक होते हैं, जिसमें तीन या अधिक कार्बन परमाणू आपस में जुड़कर वले का निर्माण करते हैं एरोमाटिक योगिक एरोमाटिक योगिक वे कार्बनिक योगिक हैं, जिनमें बेंजीन और अन्य चक्रिय योगिक सम्मिलित होते हैं बेंजीन, नेप्थिलीन, टॉलीन, आयोडीन, बाइफैनिल, एंथ्रिसीन, पिनांथ्रेरीन, इत्यादी, बेंजिनाइड एरोमेटिक यॉगिक है, ट्रॉपोलीन आदी, एबेंजिनाइड यॉगिक है, शम्चक्रिय एरोमेटिक यॉगिक विशंचक्रिय योगिक, एक कारबनिक योगिक है, जिसमें एक या अधिक कारबन परमाणू, इसी अन्य कारबन के अतिरिक्त, विशंपरमाणू से विस्थापित कर दिया जाता है विशंपरमाणू, नाइट्रोजन, अकसीजन और सलफर है यह किसी कार्बनिक योगिक में विश्यष्ट प्रकार से जुड़ा पर्माणू या पर्माणूों का समू, जो उस कार्बनिक योगिक की रासायनिक अभी क्रियाओं के लिए उत्तरदाई होता है सजाती एश्रेणिया एक सजातिय श्रेणी को संद्रचनात्मक रूप से सामान योगिकों की श्रंखला के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जिसके प्रतेक क्रमागत सदस में एक समूँ CH-21 का अंतर होता है इस श्रेणी का प्रतेक सदस सजात कहलाता है पुल्यांकन आगे बढ़ने से पहले आईए देखे आपने कितना सीखा सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए कार्बनिक योगिकों की नामकरण पद्यती नामांकन कार्बनिक योगिकों को नाम देने की एक सूव्यवस्थित प्रणाली है कार्बनिक रसायन की प्रारंभिक अवस्था में कार्बनिक योगिकों का नाम उनके स्त्रोत जहां से उन्हें प्राप्त किया ग्या था के आधार पर दिया जाता है उधारण Acetic Acid का नाम Vinegar से वियुत्पन है क्योंकि Latin भाषा में Vinegar को Acetum कहा जाता है Methyl Alcohol को Wood Sprit का नाम दिया गया था क्योंकि इसे लकड़ी के आसवन से प्राप्त किया गया था Carbonic Yogico के ये नाम रूढ़ नाम या सामान्य नाम कहलाते है नामकरण की IUPAC पद्दती International Union of Pure and Applied Chemistry को छोटे रूप में IUPAC लिखा जाता है इस पद्दती का उप्योग करके हम किसी Carbonic Yogic को एक व्यवस्थित नाम दे सकते है इसी Carbonic Yogic का व्यवस्थित नाम मूल श्रिंखला, क्रियात्मक समूह और शाखा श्रिंखला की पहचान करके व्युत्पन किया जा सकता है मूल नाम में हम उप्युक्त पूर्वलग्न अनुलग्न को भी संयुक्त करके वास्तविक योगिक का नाम प्राप्त कर सकते हैं सीधी श्रिंखला युक्त हाइड्रोकार्बन इन योगिकों के नाम मूल श्रिंखला संद्रचना पर आधारित हैं इनके अनुलग्न में N तथा इससे पूर्व श्रिंखला में उपस्थित कार्बन परमाणू की संख्या होती है शाकित श्रिंखला युक्त हाइड्रोकार्बन इसमें छोटी कार्बन श्रिंखलाएं जनक श्रिंखला के कार्बन परमाणू से जुड़ी रहती हैं ये छोटी कार्बन शिंखलाएं यानी शाखाएं एलकिल समुह कहलाती है शाखित शिंखला युक्त हाइड्रोकार्बन का नाम देने के लिए जनक शिंखला के कार्बन परमाणूं से जुड़े एलकिल समूह का नाम पुर्व लगने के रूप में जनक एलकेन के नाम के साथ संयुक्त कर दिया जाता है संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन के कार्बन से एक हाइड्रोजन परमाणू हटाने पर एलकिल समूह प्राप्त होता है एलकिल समूह का नाम प्राप्त करने के लिए N को L के द्वारा विस्थापित करते है एलकिल समूह के लिए कुछ संशिप्त नाम लिखे जाते हैं जैसे मेथिल के लिए ME, एथिल के लिए ET, एलकिल समू की शाखित शंखला संदचना भी हो सकती है, आइसो प्रोपिल, टर्ट ब्यूटिल, शाखित शंखला युक्त अलकेनों का नामकरण, नामकरण के नियम निमनिलिखित है, सर्वप्रथम, हम यौगिक में दीरगतम कार्बन शंखला का चेहन करते हैं, जनक शंखला के कार्बन परमाणू का अंकन किया जाता है, जिससे जनक एलकेन से जुड़े कार्बन परमाणू को पहचानने में मदद मिलती है, क्रामांकन उस छोर से प्रारंभ करते हैं, जिससे शाखित कार्बन परमाणू को लगुतम संभावित अंक मिल सके, अतह दी हुई कार्बन श्रिंखला में क्रमांकन बाई ओर से दाई ओर होना चाहिए इसके उपरांथ मूल एलकेन के नाम में एलकिल समहों के नाम पूर्वलगन के रूप में संयुक्त करते हैं अतह दिये गए कार्बनिक योगिक का नाम तीन एथिल एक मेथिल हेप्टेन होगा शाकित श्रिंखला एलकेनो का नाम करण यदि प्रतिस्थापी समुह समान हो तो उनकी संख्याओं के मध्य अल्प विराम लगाया जाता है और पूर्वलगन का उप्योग किया जाता है जैसे दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाच के लिए पेंटा, छे के लिए हेक्जा, साथ के लिए हेप्टा, आठ के लिए औक्टा, नौ के लिए नौन, और दस के लिए डेको उधारण दो तीन डाइमेथिल हेप्टेन यदि दो प्रतिस्थापी समूह दोनों छोरों से समान स्थिती पराते हैं तो निमनितम संख्या उस कार्बन को दी जाती है जो अंग्रेजी वर्ण माला क्रम में पहले आता है उधारण दो एथिल, पाँच मेथिल हेग्जेन कुछ सामान आईउपीएसी नाम निमनिलिखित है सामान नाम आईसो प्रोपिल है इसका आईउपीएसी नाम एक मेथिल, एथिल और इसकी संदचना है सामान नाम सेक ब्यूटिल इसका आईउपीएसी नाम एक मेथिल, प्रोपिल और इसकी संदचना है सामान्य नाम आइसो ब्यूटिल है, इसका आईउ पीएसी नाम दो मेथिल प्रोपिल है और इसकी सनरचना है सामान्य नाम टर्ट ब्यूटिल है, इसका आईउ पीएसी नाम एक एक डाइमेथिल एथिल है और इसकी सनरचना है सामान्य नाम नियोपेंटिल इसका आईउपीसी नाम दो-दो डाइमेथिल प्रोपिल है और इसकी सन्रचना है पुल्यांकन आगे बढ़ने से पहले आईए देखें कि आपने कितना सीखा सही विकल्प चुन कर रिद्ध स्थानों की पूर्थी करें शाखित शंकला वाले एलकेनों का नामकरण बहु प्रतिस्थापी समुह वाले योगिकों के नामकरण में निमनलिखित नियमों को ध्यान में रखना आवश्चक है यदि कारबन की समान संख्या वाली दो शंकलाएं है तो ज्यादा शाखा श्रिंखला वाली श्रिंखला को चुना जाता है श्रिंखला का अंकन उस छोर से प्रारंभ किया जाता है जिस ओर से प्रतिस्थापी को निम्नतम अंक प्राप्थ हो उदहरण दिये हुए योगिक का IUPSC नाम 422-Dimethyl-Propyl-Octane है एकल आबंध वाले सम्चक्रिय योगिकों का नाम संबंधित, विवरित, शंखला, एलकेन के नाम में साइकलो पूर्वलगन लगा कर प्राप्थ करते हैं उदहरण साइकलो ब्यूटेन साइकलो पेंटेन साइकलो हेकजेन क्रियात्मक समूह वाले कार्बनिक योगिकों का नाम करण क्रियात्मक समूह इसी कार्बनिक योगिक की रासाइनिक अभिक्रियाशीलता की प्रवित्ती को परिभाशित करता है बहु क्रियात्मक समुहों वाले योगिकों में एक क्रियात्मक समुहों को मुख्य क्रियात्मक समुहों मान लिया जाता है उचित पूर्वलगनों का उप्योग करते हुए और बाकी बचे हुए क्रियात्मक समूहों को प्रतिस्थापी मान उस योगिकों को नाम दिया जाता है कुछ क्रियात्मक समूहों की तालिका निमनलिखित है परात्मिक्ता के आधार पर क्रियात्मक समूहों का घट्टा हुआ क्रम निमनिलखित है कारभॉकजिलिक अम्ल, एसिड, एन्हाईड्राइड, एसिड्क्लोराइड, एमाईड, नाइट्राइल, एल डिहाइड, किटन, 기टोन, एल्कोहॉल, एमीन, एलकेन, एलकीन, हाइन, हेलो, नाइट्रो, एलकॉगजी, एलकेल उदारन हम निम्न लिखित कार्बनिक योगिकों के IUPAC नाम लिखेंगे यहां मूल शब्द भ्यूट है और अनुलग्न एन है यहां दो क्रियात्मक समू है किटोन और एलकोहॉल एलकोहॉल समूह की अपेक्षा किटोन समूह को उच प्रात्मिक्ता प्राप्त है अतह दुतियक अनुलग्न ओन होगा पुर्वलग्न मेथिल और हाइड्रोक्सिल होगे अतह नाम होगा तीन हाइड्रोक्जी, तीन मेथिल ब्यूटेन, दो ओन प्रतिस्थापी बेंजीन व्यत्पन्नों की नाम करण पद्यती बेंजीन व्यत्पन्नों का नाम प्राप्त करने के लिए प्रतिस्थापी समुह का नाम पूर्व लगने के रूप में बेंजीन शब्द से पूर्व लिखते हैं उधारण ब्रोमो बेंजीन टर्ट ब्यूटल बेंजीन नाइट्रो बेंजीन यदि एक से अधिक प्रतिस्थापी समुह बेंजीन वले से जुड़े हुए हैं तो बेंजीन व्युत्पन्न में प्रतिस्थापी समुहों की स्थितियां संख्या में दर्शाई जाती हैं वले के कार्बन परमाणों का क्रमांकन इस तरह से किया जाता है कि प्रतिस्थापी समुहों वाली स्थितियों को न्यूनितम संख्या मिल सके उदाहरण 1-2-Dinitrobenzine 1-3-Trinitrobenzine 1-4-Dinitrobenzine रूर पद्दिती में और्थ्रो-O, मेटा-M, पेरा-P, पुर्वलगनों को संबंदित स्थितियों क्रमशह 1-2, 1-3 और 1-4 को दर्शाने के उप्योग में लाया जाता है उदाहरण और्थ्रो-Dinitrobenzine मेटा-Dinitrobenzine पेरा-Dinitrobenzine बेंजीन व्योथपन्नों की नामकरण पद्दिती और्थ्री, मेटा और पेरा-P, पुर्वलगनों को दो से अधिक प्रतिस्थापी वाले बेंजीन वले के लिए उप्योग में नहीं लाया जाता है और योगिकों का नामकरण प्रतिस्थापियों की शितियों को बेंजीन वले में निम्नितम संख्या प्रदान करके किया जाता है मूल योगिक के प्रतिस्थापी की स्थिती को संख्या एक दे कर इस प्रकार क्रमांकन किया जाता है कि अन प्रतिस्थापियों को निम्नितम संख्या मिले प्रतिस्थापियों के नाम अंग्रेजी वर्ण माला क्रम में लिखे जाते हैं उधारण हम फ्लोरीन को संख्या क्रम एक देते हैं जिससे नाइट्रो को दो और एथिल को चार क्रमांग प्राप्त होता है इस योगिक को अंग्रेजी वर्ण माला क्रम में लिखा जा सकता है चार एथिल, एक फ्लोरो, दो नाइट्रो बेंजीन जब बेंजीन, वलय और क्रियात्मक समूह एलकेन से जुड़े रहते हैं तब बेंजीन, वलय को प्रतिस्थापी माना जाता है फैनिल, नाम, C6, H5 को दर्शाने के लिए उप्योग में लाया जाता है उल्यांकन आगे बढ़ने से पहले, आईए हम देखें कि आपने क्या सीखा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए आप जानते हैं मेसेंजर अंतरिक्ष यान ने बुद्ध ग्रह पर न सिर्फ जल और बर्फ के अस्तित्व का खुलासा किया और साक्ष प्रस्तुत किये, बलकि कई जगहों पर यह बर्फ 10 सेंटिमीटर मोटी कालिक जैसे कार्बनिक पदार्थ की परत से धकी हुई प्रतीत होती है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराए कार्बनिक रसायन, हाइड्रो कार्बन और उसके व्योत्पन माने जाने वाले अन्य योगिकों का अध्यन है कार्बन एक चतुर संयोजी योगिक है पायाबंध दो निकटवर्ती परमाणूओं के पी कक्षकों के पार्ष्व अतिव्यापन से निर्मित होता है कार्बनिक योगिकों को पूर्ण, संगनित और आबंध द्वी रेखा संरचनात्मक सूत्र के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है त्रिवी में यानि 3D निरुपण में ठोस वेज उस आबंध को दर्शाता है जो कागस के तल से दर्शक की और प्रक्षेपी हैं और डैश वेज दर्शक के दूर आबंध को दर्शाता है अचक्रिय योगिक विवरित शेंखला संरचना हैं जबकि एलिसाइकलिक वेकार्बनिक योगिक है जो आपस में एक वले में जुड़े रहते हैं क्रियात्मक समूह किसी योगिक में उपस्थित पर्माडवों का ऐसा विशिष्ट समूह है जो इस योगिक की रासाइनिक अभिक्रिया के लिए जिम्मेदार होता है कार्बनिक योगिकों का नाम नामकरण पद्धिती के अनुसार दिया जाता है रूडपद्धिती में और्थरो ओ, मेटा एम, पेरापी, पुरवलगनों को बेंजीन वले की संबंधित थितियों क्रमशह, एक दो, एक तीन और एक चार को दर्शाने के लिए उप्योग में लाया जाता है झाल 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 झाल